नई दिल्ली के जो भी मेडिकल कॉलेजेस हैं, चाहे वो डीयू से यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड हो या फिर इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी आईपीयू से एफिलिएटेड हो, इन सभी कॉलेजेस में ऑल ओवर इंडिया के नीट के एस्पिरेंट्स काउंसलिंग में MBBS की सीट चाहते हैं। जो टॉप के कैंडिडेट्स होते हैं, नीट के जो एग्जामिनेशन का रिजल्ट आता है, टॉपर्स को ही यहाँ पर एडमिशन मिलता है। कैटेगरी वाइज पिछले दो साल में नीट के थ्रू MBBS के जो एडमिशंस दिल्ली के कॉलेजेस में हुए वो किस रैंक और मार्क्स पर क्लोज है पिछले दो साल में, 2024 में क्या Expected मार्क्स और रैंक रह सकता है डिफरेंट कैटेगरीज के स्टूडेंट्स के लिए। आप इंडिया से कहीं भी किसी भी स्टेट से क्यों ना बिलोंग करते हो, अगर ऑल इंडिया कोटा के थ्रू आप दिल्ली के किन्हीं एक मेडिकल कॉलेज में एडमिशन चाहेंगे तो फिर आपको मिनिमम कितना मार्क्स लेके चलना पड़ेगा नीट 2024 के एग्जामिनेशन में। कंप्लीट डिटेल इस छोटे से वीडियो में, ऑल इंडिया कोटा का एक्सपेक्टेड कट ऑफ दिल्ली के कॉलेजेस के लिए। आप Medica Wing के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि फ्यूचर के अपडेट्स आपको नॉन स्टॉप लगातार मिलते रहें। कट ऑफ के बारे में हम लोग डिस्कस करें, लेकिन उससे पहले इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप सबके लिए कि अगर किसी भी कॉलेज का और किसी भी ईयर का आपको पर्टिकुलर कट ऑफ देखना है, वो भी फ्री में, तीन कॉलेज का सर्च आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं। आपको विजिट करना है Medica Wing डॉट कॉम। यहां पर जब आप विजिट करेंगे तो नीट प्रेडिक्टर का जो पेज है, इस पेज में आपको यहां पर view college wise cut off मिल जाएगा। इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो फिर आपको कॉलेज की इंफॉर्मेशन फिल करनी होती है, यानी किस ईयर का कट ऑफ आप देखना चाहते हैं और किस पर्टिकुलर कॉलेज का देखना चाहते हैं, वो आप यहाँ पर फिल करके कोर्स जो है किस कोर्स का आप देखना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं और कॉलेजेस का कट ऑफ आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसको आप एक्सेस कर सकते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट तीन कॉलेजेस के लिए। तीन कॉलेजेस के बाद अगर आप सर्च करते हैं तो फिर उसमें आपको मिनिमम सा सब्सक्रिप्शन अमाउंट जो है वो 199 का पे करना पड़ेगा। सेलेक्ट करने के लिए, चेक करने के लिए आपको विजिट करना है Medica Wing डॉट कॉम, राइट। फिलहाल बात कर लेते हैं कट ऑफ की लास्ट पिछले दो साल की दिल्ली के कॉलेजेस के लिए और मिनिमम एडमिशन किस रैंक और मार्क्स पर पिछले दो साल में हुआ वो अभी आप देख रहे हैं बैकग्राउंड में। यहां पर स्क्रीन पे जो व्हाइट बैकग्राउंड में है ये है जो है 2023 का, और जो येलो बैकग्राउंड में ये 2022 का है, राइट। थोड़ा सा मैं इसको जूम कर देता हूं ताकि आपको कैटेगरी वाइज कॉलेज वाइज देखने में आसानी हो सके, राइट। सबसे पहले बात कर लेते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। 2023 में राउंड थ्री में सबसे कम मार्क्स की जरूरत 665, 2022 में क्लोज हुआ था 670 पर, राइट। ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी 2022 में 302, लेकिन 2023 में 580 मार्क्स पर। ऑल इंडिया कोटा के थ्रू एडमिशन हुआ था, कॉलेज के नाम यहां पर मेंशन है, इस कॉलम में आप चेक कर सकते हैं। ओबीसी 2023 में राउंड थ्री में 665 नंबर पर ऑल इंडिया कोटा के थ्रू, ओबीसी 2022 में 665 नंबर पर, लेकिन रैंक का डिफरेंस था।
ये जो रैंक है 2023 में जो रैंक है ये और नीचे जाएगी। क्यों? क्योंकि 2024 में जो टॉपर कैंडिडेट्स होंगे, जैसे जैसे एम्स के इंस्टीट्यूट पुराने होते जा रहे हैं वैसे वैसे कैंडिडेट्स ऑल इंडिया कोटा के थ्रू एम्स को ज्यादा प्रेफर करना स्टार्ट कर रहे हैं। 2023 में भी वही हुआ, ज्यादा कैंडिडेट्स ने एम्स को प्रेफर किया, जिसकी वजह से दिल्ली के कॉलेजेस की कट ऑफ डाउन गई है, रैंक वाइज डाउन गई है। 2024 में भी रैंक वाइज डाउन जाएगा, राइट। 500 से 1000 रैंक का डिफरेंस आ सकता है, लेकिन उस केस में मार्क्स कितना होगा वो डिपेंड करेगा कि नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने क्वालिफाई करते हैं, राइट। सो यहां पर अगर ओबीसी पीडब्ल्यूडी की बात करें 205 2023 में ओपन कैंडिडेट्स के लिए मिनिमम एडमिशन 2022 में 675 नंबर पर रैंक था 1069 और 2023 में ये 681 नंबर पर हुआ था। रैंक स्टूडेंट का था 1427, कॉलेज था एनडीएमसी यानी new Delhi municipality corporation medical college Delhi में। एनडीएमसी में 2023 में, अ, 2023 में राउंड 2 में जो कट ऑफ गया था वो 681 गया था जनरल कैंडिडेट का। उसके बाद थर्ड राउंड में जनरल की कोई सीट अवेलेबल ही नहीं थी ऑल इंडिया कोटा में किसी भी एक कॉलेज के लिए। पीडब्ल्यूडी ओपन के केस में 133 557 था 2023 में। एससी के केस में 600 नंबर, राइट, 2023, 606 नंबर 2022 में। रैंक का डिफरेंस आप देख सकते हैं एससी में कितना हुआ था। एसटी कैंडिडेट 552 लास्ट एडमिशन दिल्ली में ऑल इंडिया कोटा के थ्रू किसी एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एनडीएमसी में ही लास्ट एडमिशन हुआ था। एसटी का 2022 में चार सौ चौरानवे नंबर पर वीएमएमसी सफदरजंग हॉस्पिटल में हुआ था। एसटी पीडब्ल्यूडी 192 और 2023 में 114 मार्क्स ओनली रैंक यहां पर मेंशन है। 2024 में 23 के जो मार्क्स हैं इनको अगर आप मान के चलते हैं, यानी इससे ऊपर अगर आपके मार्क्स आते हैं 2023 के जो भी कैटेगरी वाइज मार्क्स मेंशन है इससे ऊपर अगर आप लेके चलेंगे, नो डाउट कि आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से सेफ रहेंगे। दिल्ली में किसी भी एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में MBBS की सीट के लिए ऑल इंडिया कोटा के थ्रू। अब नई दिल्ली में जो दो यूनिवर्सिटीज हैं, डीयू और आईपीयू, इन दोनों ही यूनिवर्सिटीज में जो मेडिकल कॉलेजेस हैं इनमें स्टेट कोटा के स्टूडेंट्स का क्या कट ऑफ रहता है वो नेक्स्ट के वीडियो में हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, बताएंगे कि कौन एलिजिबल होता है और कैसे अप्लाई करना पड़ता है, कौन-कौन से कॉलेजेस डीयू के थ्रू आते हैं, कौन से आईपीयू में आते हैं, सर्टिफिकेट कौन सा वैलिड होता है, राइट, और काउंसलिंग सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट है कि इसकी जो काउंसलिंग है वो कौन सी अथॉरिटी करती है, वो नेक्स्ट वीडियो में हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। 2024 में नीट के एग्जामिनेशन के बाद Medica Wing की टीम की गाइडेंस आपको काउंसलिंग में चाहिए पूरे कंप्लीट प्रोसेस में, all India plus state quota, private या फिर गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए, देन आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा काउंसलिंग कोर्स जो कि अवेलेबल है हमारे ऐप पर। ऐप अवेलेबल है, Medica Wing का ऐप अवेलेबल है Google play store और एप्पल प्ले स्टोर पर। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कोर्स को डायरेक्ट ज्वाइन करने का लिंक भी प्रोवाइड किया गया है। कोई क्वेश्चन होता है, कुछ पूछना चाहता है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। स्क्रीन पर जो नंबर शो रहा है इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। कट ऑफ चेक करने के लिए आपको विजिट करना है Medica Wing dot com. Stay tuned with us. Thank you for watching Medica Wing. Thanks a lot.